हेलो एवरीवन, मैं समा और स्वागत करती हूँ आपका मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ tomato ketchup. इसको घर में बनाना बहुत ही आसान है। बहुत ही आसानी से हम इसको घर में मार्केट जैसा बनाकर तैयार कर सकते हैं। और आजकल मार्केट में बहुत अच्छा टमाटर आया हुआ है, तो हम उसको बहुत सारा बनाकर एक साथ स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक किलो लाल टमाटर लिया है। बहुत अच्छा पका हुआ, बहुत बढ़िया टमाटर लिए हैं। अच्छे टमाटर लीजिएगा आप मार्केट में से ख़रीदते टाइम। तो अब हम इनको चॉप करेंगे। तो पहले इस तरीके से हम बीच में से कट कर लेंगे। उसके बाद इसका जो ग्रीन पार्ट है इसको निकाल देंगे इस तरीके से। और अब हम इनको चॉप करेंगे। तो इसी तरीके से हम सभी टमाटर को बारीक चॉप कर लेंगे। सभी टमाटर को हमने बारीक चॉप करके एक कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। एक स्मॉल साइज़ का चुकंदर लेके उसमें से हाफ डाल देंगे हम, हाफ प्याज डाल देंगे, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डाल देंगे हम इसमें, वन फोर्थ कप हम इसमें डाल देंगे विनेगर यानी सिरका, हाफ कप हम इसमें डाल देंगे चीनी, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें डालेंगे नमक और हाफ टी स्पून हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसे गैस पर रख देंगे और मिक्स कर देंगे अच्छे तरीके से। लहसुन प्याज अगर आप खाना पसंद नहीं करते तो स्किप कर सकते हैं। चुकंदर यहाँ पर हमने इसलिए डाला, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपको ज़्यादा कलर नहीं चाहिए तो आप चुकंदर भी स्किप कर सकते हैं।
अब हम इसको ढक कर रख देंगे और पकने देंगे तब तक कि हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ और इसका पूरा पानी है जो वो ड्राई हो जाए। अभी इसको पकते हुए लगभग पंद्रह मिनट हो गए तो हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो अभी आप देखेंगे टमाटर काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं, कम हो गए हैं और जो चीनी हमने डाला था उसका भी पानी काफ़ी रिलीज़ हो गया है, प्लस टमाटर में भी पानी था तो अभी काफ़ी पानी हो गया है इसमें। तो अभी हम इनको और पकने देंगे, टमाटर और सॉफ्ट होने तक, गलने तक और पूरा पानी ड्राई होने तक इसको और पका लेंगे। अभी टमाटर हमारे अच्छे से पक गए हैं, पूरा पानी ड्राई हो गया है, देख सकते हैं आप। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। अभी टमाटर हमारे ठंडे हो गए तो अब हम इनको एक जार में डालेंगे और इनका एक फ़ाइन सा पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। अभी इसका जो पेस्ट है इसको हम अच्छे से छानेंगे ताकि नीचे हमें एक स्मूथ सा पल्प तैयार मिले। तो इसी तरीके से हम पूरा छान कर तैयार कर लेंगे और ये ऊपर से जो बचा है इसको हम हटा देंगे साइड में। तो यहाँ पर हमने ये पूरा छान कर तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं पूरा पल्प हमें अच्छा सा मिल गया है और एक्स्ट्रा जो ये कचरा है इसको हम निकाल देंगे, छिलके वगैरह। आप इसका टेक्सचर देखें कितना स्मूथ ये बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही स्मूथ, एकदम कोई रेशा नहीं, कोई दाना नहीं, बहुत ही बढ़िया कलर इसका आया है। आप ज़रूर से ट्राई करें इसे और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और बाकी की रेसिपीज़ आपको मेरी कैसी लगती हैं, वीडियोज अच्छी लगती हैं या नहीं, तो आप मेरे साथ शेयर करें। और आपको मेरी अगर वीडियोज अच्छी लगती हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। Bye bye.